नमस्कार प्री सिच्चक साथियों कोविड नाइंटीन पैदस में बच्चों का लार्निंग लास ना हो इसके लिए डिजिलब ग्रूप के मात्रम से जन सिच्चकों द्वारा सिच्चकों के ग्रूप में सामगत सहचनिक सामकरी पंचारी जा रही हैं लेकिन सिच्चकों द्वारा अलग कच्चा में न बेज कर पूरी एक से कच्चा नौतक की सामकरी प्रचोवा अईवावकूं के ग्रूप में बेज दी जाती है जिससे उन में ब्रह्म की इस्थिति पैदा हो रही है आता है कच्चा वार वा इस्तरवार सामकरी बेजने की पूरी प्रक्रिया मेरे द्वारा बताई जाएगी लेकिद इसके पहले आप लोगों से अनुरूद है कि इसी तरह की नमीन तमजानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्क्राइब यों वीडियो को लाइप जरूर करें आतियो सबसे पहले हम फोन पे अपना वाट्सअप में ओपन करेंगे वाट्सअप में आप देख रहे हैं कि जनसिचकों द्वारा प्रते दिन सामकरी बेजी जाती है जो इस तरह है यहां पे देख रहे हैं कि कच्चा 1-2, कच्चा 3-5 और कच्चा 6-8 और कच्चा 6-9 की है लेकिन हमें कच्चा 1-2 के ग्रूप में ही सामकरी बेजनी है जो की साला इस तर पर बनाए गये हैं आता है इसके लिए पहले हम यहाँ पर यह जाएंगे जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं और इसकी कापी कर ले के बाद आप साला इस्तर पर अपने कच्छा के ग्रूप में जाएंगे और जाकर यहाँ प्रेस्ट कर देंगे प्रेस्ट करने के बाद अपनी कच्छा के लिए उपयोगी सैचनिक सामगरी को छोण कर बाकी अनुपयोगी सैचनिक सामगरी को इस तरह कैंसिल कर देंगे और जो बच्चों के लिए लाबदाई है और बच्चों में ब्रह्म की इस्तिति नहीं रहेगी और इस तरह मैं सामगरी बच्चों को प्राप्त हो जाएगी और बच्चों में दूसरे खच्चा की सामगरी कब्रम नहीं रहेगा